अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के बाद आप दो ऐसे वर्ड्स हैं जो बहुत मुश्किल हैं और इवन कि हम उन्हें यूज़ भी नहीं कर सकते हैं। समटाइम हम सोचते रहते हैं कि इस वर्ड को इंग्लिश में बोलना क्या है और सोच में पड़ जाते हैं कोई भी सेंटेंस बनाने से पहले या किसी से बात करने से पहले इंग्लिश में। तो वो दो वर्ड्स जो हैं आज मैं उन्हें इसी वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो में एंड तक रहिएगा ताकि आपको दोनों वर्ड्स का पता चल जाए। सबसे पहला वर्ड तो ये है ननिहाल और दूसरा वर्ड ददियाल। अगर हम अपनी ननियाल फैमिली में हैं तो उसे हम इंग्लिश में किस तरह से कहेंगे, अगर ददियाल फैमिली में है, रिलेटिव्स में है तो उसे हम किस तरह से इंग्लिश में कहेंगे। सो वोकेबलरीज़ का जो ये सेशन है अभी स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में। Let's get started. Vocabulary आज मैंने आप लोगों को बताया कि हम कुछ इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज देखेंगे। So number one, lenient. Lenient इसका मतलब है नरम मिजाज। कोई भी शख्स यानी कि जैसे सॉफ्ट हार्टेड होता है या कोई सॉफ्ट कॉर्नर होता है उसके हार्ट में किसी के लिए, so we have to say lenient, नरम मिजाज, यानी वो बहुत नरम दिल का मालिक है या वो बहुत सॉफ्ट है हार्ट वाइज, बहुत पोलाइट है, समथिंग लाइक this. Next हमारे पास है Maternal. हम्म, वो वर्ड आ गया जो मैंने आप लोगों को बताया था, Maternal. अगर हम अपनी वालदा की फैमिली में हैं so we have to say maternal, we have to call them maternal home, यानी कि हम अपने ननिहाल में हैं। जैसे कि उर्दू में हम अपनी वालदा की फैमिली को ननिहाल बुलाते हैं, इसी तरह इंग्लिश में हम कहेंगे Maternal होम या Maternal रिलेटिव्स। नेक्स्ट वर्ड है इंट्रोवर्ट। ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ भी होता है, मे बी कि आप लोगों को ऑलरेडी पता भी हो। इंट्रोवर्ट यानी कि कोई ऐसा शख्स जो कि तन्हाई पसंद हो या शर्मीला हो, या बिल्कुल कहीं आपने देखा होगा ऐसे लोग भी होते हैं कहीं आ, किसी मजमे में जाते हैं तो वो दूर दूर रहना पसंद करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा क्राउड में नहीं रहते हैं। So we can say them they are introvert. वो इंट्रोवर्ट होते हैं या शर्मीलेपन की वजह से या तो वो डिसलाइक करते हैं बहुत ज़्यादा क्राउड को। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है Expelled. हम्म, ये काम यूज़ करते हैं यानी किसी को किसी जगह से निकाल दिया, किसी जगह पे वो थी या था, जैसा कि हम ये कह सकते हैं वो इस स्कूल में थी और उसे उस स्कूल से निकाल दिया गया। So she has been expelled from the school, उसे स्कूल से निकाल दिया गया, निकाल देना किसी जगह से।
नेग्लिजेंस, नेग्लिजेंस, नेग्लिजेंस यहाँ हम यूज़ कर सकते हैं, ए, कोई अगर आपको नज़रअंदाज कर रहा है उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं, या अपनी किसी गफलत के लिए या किसी केयरलेसनेस के लिए हम इसे वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों जगह पे सही जो है ये मीनिंग या सही सेंस देगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा है हम्म, मोस्टली हम ये वर्ड यूज़ करते हैं एटमॉस्फेयर या एनवायरनमेंट, समथिंग लाइक दिस। अब एक वर्ड और वर्ड आपके पास आ गया है जो है Ambiance. Ambiance, तो Ambiance हम यूज़ करेंगे माहौल, कोई इन्वायरमेंट हो गई, एटमॉस्फेयर हो गया, किसी जगह के माहौल को हम बताना चाह रहे हैं तो हम वहाँ ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं Ambiance. नेक्स्ट हमारा वर्ड है प्रोएक्टिव। जी, प्रोएक्टिव जैसे हम वर्ड यूज़ करते हैं एक्टिव, इसी तरह हम यूज़ कर सकते हैं प्रोएक्टिव, यानी कि फ़आल। वो शख्स फ़आल है या वो अपने काम में बहुत प्रोएक्टिव है या वो कंपनी में बहुत प्रोएक्टिव नज़र आता है। सो नेक्स्ट हमारा वर्ड है Envy. Envy, Envy जो है आजकल हम देखते हैं हमारी सोसाइटी में ये चीज़ बहुत ज़्यादा नज़र आती है। हम नोटिस भी करते हैं एकदम से कि जी वो शख्स हमसे हसद कर रहा है या हसद, इसके मीनिंग तो यही है हसद, हसद करना या हसद के कोई कर रहा है। So we have to say envy, she is too much envy. तो इस तरह से हम ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास Insane. जैसे कि हम किसी के बारे में बता रहे हैं कि वो थोड़ा सा आ, मतलब सम टाइम वो अपने सेंसेस में जो है नहीं रहता, वो कुछ इस तरह की बातें करता है या कुछ स्ट्रेंज बातें करता है। So we can say that insane, he is insane और she is Insane, यानी कि कोई पागलपन करना या आउट ऑफ सेंसेस हो जाना। नेक्स्ट हमारा वर्ड है यस, इन दी एंड वो वर्ड आ गया स्टूडेंट्स जो मैंने आप लोगों को बताया था, paternal. जब हम अपने फादर की फैमिली के बारे में बात करते हैं या फादर के रिलेटिव्स के बारे में बात करते हैं, so we have to say paternal relatives और paternal होम, यानी कि ददियाल। ननियाल के लिए हम यूज़ करेंगे Maternal एंड ददियाल के लिए यूज़ करेंगे paternal. जी स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आज आपको बहुत अच्छे सारे वोकेबलरीज बहुत सारे मिल गए हैं। तो इसी तरह हम अपने vocabulary का सेशन भी लेके चलते जाएंगे ताकि आपकी भी vocabulary रेज होती जाए और मेरी भी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।